दोस्तो आट टाटा IPL 2013 का मैच नमबर 7 इस खेला जाएगा ये मुकाबला राजिस्थान रोयल इसके साथ ही दोस्तो चन्नाई सूपर किंग के भी इस खेला जाएगा तो आखिरकार इस मुकाबले के लिए क्या होने वाली है पिजी रिपोर्ट पिज सेकेंड गेंद बाजो किन बाजो को मिलने वाली है मदद कितना बनेगा फास इनिंग में इसकोर कितना बनेगा सेकेंड इनिंग में इसकोर कौन से टीम जीते की मुकाबला इसके लवा क्या होगी दोनों टीमों की प्लेंग लेंग आपकी फैंटसी टीम में किन ग्यारा खिलाडियों को होना चैक कौन ऐसे खिलाडी यहाँ पर देने वाले हैं आपको सबसे ज्यादा पॉइंट ए टुजेट सभी जानकारिया हम आपको बताने वाले हैं लेकिन उससे पहले अगर आप इस मुकाबले की फैनल फैंटसी टीम पाना चाहते तो आप हमारे टेली ग्राम से जुड़ें टेली ग्राम से जुड़ने के लिए सिंपल से तीने श्टफ फालो करना है वीडियो की नेची मोर का आइकन नजरा होगा उस पर आप टैप करेंगे फैनल फैंटसी टीम मिलने वाली है तो ऐसा करते हैं आप लोग टेली ग्राम से जुड़ गए होगे तो आईए बात करते हैं इस मुकाबले के बारे में लेकिन दोस्तों उससे पहले आप लोग कमेंट करके बताएगा कि आपके सबसे ये मुकाबला कौन सी टीम जीतने वाल तो आईए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं तो सबसे पहले इस मुकाबले के लिए वेदर रिपोर्ट के बारे में बाई साफ वेदर रिपोर्ट की बात के जाए हमेटी 32% है रैन के कोई चांस नहीं यानि कि बिना किसे रुकावट के हम लोगों को ये मुकाबला देख प्रशने को मिलने वाला इसके लाँ टंपरेचर की बात की जाए दोस्तो इस दोरान टंपरेचर 19 डिग्री संटीग्रेट के आस पास बना रहेगा मैदान पर तो इस तरीके का वेदर है इसके लाँ आगे बढ़ते हैं और बात के लाँ पर पिछी रिपोर्ट के बारे में पिछी रिपोर्ट की बात के जाए लाश्ट अदस मुकाबलों की बात के जाए तो कोले 103 बिकेट गिरें जहांपर 60 बिकेट पेसर्स को मिले और इसके साथ ही 43 बिकेट स्पिनरों को मिलें तो आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि यहाँ पर पेसर्स को काफी ज़दा मदद म लही है तो अपनी फैंटेसी टीम में पेसर्स को बैक कराना, कौन से पेसर्स होगे हो हम आपको आगे बताएंगे इसके लगाँ तो आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आब ग्राउंड डामेंशन के बारे में इस मुकाबले के लिए ग्राउंड डामेंशन बांडरी किस तरीके के रहने वाले square boundaries की बात करें दोस्तो square boundary जो रहने वाली या 72 मीटर के आसपास रहने वाले इसके साथ mid wicket और इसके साथ ही state boundary की बात किजिए तो 75 मीटर के आसपास रहने वाले तो इस तरीके का दोस्तो यहां पर ground dimension होने वाला इसके लाओ दोस्तो आगे बढ़ते ह और बात कर लेते हैं वेन्यू रिपोर्ट के बारे में दूस्तों वेन्यू रिपोर्ट की बात की जाया इस ग्राउन परस्ट इनिंग ऐवरीज डियर्ज स्कोर 155 से खड़ गराउन पर 454 मुकाबले के लिए जिसमें पहले बल्ले बाज़ाई टीम को पंदरा मुकाबलों जी तो कप्तान टॉस दीद करके पहले गेंद बाजी करेंगे सेकंड इनिंग में इस ग्राउंड पर चेस करना थोड़ा इजी हो जाता है इसके लाओ दोस्तो आगे बढ़ते हैं और बात चलेते हैं वेन्यू रिपोर्ट के बारे में इस ग्राउंड का हाईएश स्कूर दोस्तो लुष डिफेंड की बात के जाए तो बाई सब लुष डिफेंड इस ग्राउंड का 144 है तो इस तरीके का यहाँ पर वेन्यू का रिकॉर्ड है इसके लाओस तो आगे बढ़ते हैं बात कर लेते हैं इस मुकाबले के लिए की प्लेयर्स के बारे में की आखिर का दोनों टीम उसके साथ ही जड़ेजा और मिचल सैंटेनर होने वाले तो यह चन्नाई की च तरप से की प्लेयर्स होने वाले हैं इसके-लाओ दूस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं दुनों टीम, दूनों की प्ले-इंग-इंग-इबन की बात करें तो सब से पहले बात करते पर राजिस्थान के बारे में राजिस्थान की तरफ से खेलने वाले सस्वी जेस्वाल, जोस बटल, संजु सैंसन, देउदत पार्टल, सिमरोन, हिटमायर, दुरू जुरेल, इसके साथ ही रभी चंदन अश्विन, और इसके लाजेसन होल्डर, ट्रेंड बोल्र, संदीप सर युजिवंदर चाहल होने वाले, इसके लाज तो आगे बढ़ते हैं और बात कलेते हैं चन्नाई टीम की प्लेइंग लेवन के बारे में, तो रितुरास गायकवार, डिवेन कॉनवे, अजिंके रहाने, सीवम धुबे, मोईनली, और इसके साथ ही रभिंदर जड़ेजा, क टीम की बात करें तो यहां पर बिकेट कीपर के तोर पर बटलर सेमसन कॉनवे को रखा है, अगर यहां पर राजिस्थान की टीम फर्स इनिंग में बल्ले बाजी करती तो सायद यहां पर सेमसन को ड्रॉप कर सकते हैं, वो आपको फाइनल टीम टेली ग्राम पर मिलेगी, इ इसके साथ ही, SSV, Jaiswal, इसके लवा आल अंडर के तोर पर रबिंदर जड़ेजा, मोईनली और एक तो खेलने वाले इसके साथ ही, बॉलर्स की बात की हैं, तो ट्रेंड बॉल्स में इसके लाओ मुके और इसके साथ ही, पथिराना खेलने वाले, तो यह हमारे बॉलर्स होने पर आपको फाइनल टीम मिले वाली, आसा करते हैं वीडियो में दीगे वी जानकारी, आप लोगो पसंद आयों, पसंद दो वीडियो को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, और दोस्तों इसी तरीके से हमसे रूबरू होते रहें